साथियों नमस्कार, मैं हूं नीरज पटेल और आप देख रहे हैं National_Janmat। मुझे समझ नहीं आता कि PDA का नारा देकर लोकसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी ने अभी तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करते हुए उत्तर प्रदेश में 37 सांसदों को संसद में भेजा, जिसमें PDA की एक बड़ी भूमिका थी। लेकिन अफसोस तब होता है जब PDA का राग अलापते अलापते ठाकुर या ब्राह्मण समाज के किसी व्यक्ति की बात आती है तो यही PDA निरीह, दुर्बल, कमजोर नजर आने लगता है। दो विधायकों वाले ब्राह्मण समाज से नेता प्रतिपक्ष बनाने के लिए कभी ये PDA पांडे डेवलपमेंट अथॉरिटी बन जाता है, कभी PDA का ए अल्पसंख्यक से हटा करके पिछड़ा दलित अगड़ा बन जाता है। आज ये बातें फिर से दोहराने की वजह है समाजवादी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष श्यामलाल पाल द्वारा जारी किया गया एक लेटर। इस लेटर में बताया गया है कि आज यानी कि 17 सितंबर को समाजवादी पार्टी का ये 6 सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल ललितपुर जाकर के पीड़ित इंदल पटेल के परिजनों से मिलेगा। लेकिन मुझे हैरत इस बात की है कि आखिर ये प्रतिनिधिमंडल ललितपुर भेजा ही क्यों जा रहा है। ये बात क्यों कह रहा हूं, पहले इस पत्र की भाषा सुन लीजिए, समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से इस पत्र में PDA की धज्जियां उड़ा करके रख दी गई हैं। आप समझ नहीं पाएंगे कि इन दोनों में आखिर पीड़ित कौन है। ललितपुर के ग्राम गौना निवासी इंदल पटेल एवं यजुवेंद्र सिंह उर्फ गुड्डू राजा की कहासुनी के बाद मारपीट हुई, जिससे आहत होकर श्री इंदल पटेल ने अपने घर आकर पेट्रोल डालकर आत्महत्या का प्रयास किया। हालत चिंताजनक है, अस्पताल में भर्ती हैं, जिसकी जानकारी तथा पीड़ित परिवार से मिलने हेतु प्रतिनिधिमंडल ललितपुर पहुंचेगा, रिपोर्ट प्रदेश कार्यालय में प्रस्तुत करेगा। प्रतिनिधिमंडल में ये सदस्यगण हैं, उसमें फतेहपुर से सांसद नरेश उत्तम का नाम है, जालौन के सांसद नारायण दास अहिरवार का नाम है, चित्रकूट के विधायक अनिल प्रधान का नाम है और बाकी स्थानीय नेताओं के नाम है। अब सवाल ये उठता है कि इस लेटर में क्या तकलीफ है। इस पत्र की भाषा सुनिए, पहले से ही लिख दिया गया है कि इंदल पटेल ने आत्महत्या का प्रयास किया।
जबकि इंदल पटेल का पूरा परिवार चीख चीख करके कह रहा है, एफआईआर में भी उसने यही लिखवाया कि ठाकुर पक्ष के लोगों ने घर में घुसकर पहले तोड़फोड़ की, इंदल पटेल के पिता को पीटा, चौराहे पर इंदल पटेल की बाइक को तोड़ा, उसको फिर पीटा, जब वो घर आया तो घर में घुस करके पेट्रोल डाल करके उसको जला दिया। अब इस मामले में सच्चाई है या नहीं, ये पुलिस की विवेचना का विषय है, लेकिन जिस पीड़ित व्यक्ति के घर आप जा रहे हो, जो जली हुई अवस्था में अस्पताल में एडमिट है, पहले से ही लिखित रूप से घोषित करके जा रहे हो कि इंदल पटेल ने आत्महत्या का प्रयास किया, तो आप इंदल पटेल के घर कौन से इंसाफ की लड़ाई लड़ने जा रहे हो? लड़ाई तो यही है कि इंदल पटेल का परिवार कह रहा है कि ठाकुरों ने फूंका, पुलिस और दूसरा पक्ष कह रहा है कि इंदल पटेल ने खुद अपने आप से आग लगाई। इस मामले में समाजवादी पार्टी योगी जी की पुलिस के बयान के साथ खड़ी है। अगर समाजवादी पार्टी पुलिस के बयान को इतना ही मानती है तो फिर मंगेश यादव के एनकाउंटर प्रकरण में क्यों अखिलेश जी को लगता है कि फर्जी एनकाउंटर किया गया? हालांकि नेशनल जनमत भी मानता है कि उस एनकाउंटर में बहुत झोल है और उसके फर्जी होने की पूरी आशंका है, लेकिन एक तरफ आप पुलिस का बयान डिनाई करते हैं, कहते हैं पुलिस तो सरकार के हिसाब से चलती है, दूसरे प्रकरण में आरोपी ठाकुर पैसे वाले और दबंग निकल जाते हैं तो आप वोट बैंक का भी ख्याल करने लग जाते हैं। आपके पत्र की भाषा भी आरोपियों के प्रति बेहद शालीन हो जाती है, उसमें समझ में भी नहीं आता कि आरोपी कौन है और पीड़ित पक्ष कौन है। मैं यहां जज की भूमिका में नहीं आना चाहता कि इंदल पटेल का परिवार सही कह रहा है, पुलिस सही कह रही है या ठाकुरों के बयान सही है, लेकिन आप जा तो पीड़ित पक्ष की तरफ से रहे हैं, उनके घर पहुंच जाते, पीड़ित पक्ष के बयान सुन लेते, तकलीफ सुन लेते, उसके बाद कुछ बयान देते तो बात भी समझ में आती। आपके पत्र में घर में घुस करके मारपीट करने की बात, तोड़फोड़ करने की बात, इंदल के बुजुर्ग पिता को पीटने की बात भी गायब है, जबकि इतना तो योगी जी की पुलिस ने भी मान लिया है। यहीं पर तो अखिलेश जी के PDA पर मुझे संदेह उत्पन्न हो जाता है। इस प्रकरण के बाद अखिलेश जी का कोई भी ट्वीट नहीं आया, सीधे सीधे प्रतिनिधिमंडल भेज रहे हैं, वो भी शायद इस दबाव में कि chandrashekharazad ने न सिर्फ इस घटना पर सबसे पहले ट्वीट किया, अपने प्रतिनिधिमंडल को भेजा, उनकी पार्टी के लोगों ने वीडियो कॉल पर उनसे पीड़ित परिवार की वार्ता करवाई, इसके बाद उन्होंने अधिकारियों से बात की, शीघ्र ही ललितपुर आने का आश्वासन भी दिया। विधायक पल्लवी पटेल घटनास्थल पर यानी कि ललितपुर ही पहुंच गईं। विभिन्न समाजों के संगठन ललितपुर पहुंचने लगे तो सवाल उठा कि समाजवादी पार्टी से सात सांसद कुर्मी समाज से जीते हैं, बीस सांसद ओबीसी समाज से जीते हैं, तेरह विधायक कुर्मी समाज के समाजवादी पार्टी में हैं। ये सब कर क्या रहे हैं? तो आनन फानन में प्रतिनिधिमंडल तो भेज दिया, लेकिन इस समाज का खौफ भी मन में बना हुआ था, तो भाषा ऐसी लिख दी कि पहले ही पुलिस को बीजेपी को क्लीन चिट देते हुए आपका प्रतिनिधिमंडल वहां पहुंच रहा है। तो सोशल मीडिया पर लोग सवाल कर रहे हैं कि इससे अच्छा आपका प्रतिनिधिमंडल वहां फॉर्मेलिटी करने ना ही जाता तो बेहतर होता। और सबसे हैरत की बात, यह स्थिति तब है जब लोकसभा चुनाव में PDA पूरी तरीके से सफल रहा। समाजवादी पार्टी के सैंतीस सांसद जो जीते हैं उनमें से 20 सांसद ओबीसी हैं, चार सांसद मुस्लिम हैं, आठ सांसद एससी हैं, यानी कि PDA के बत्तीस सांसद चुनकर के आए हैं। महज पांच सांसद गैर PDA हैं, जिनमें एक बनिया, एक भूमिहार, एक ब्राह्मण और दो ठाकुर हैं। अकेले कुर्मी समाज की बात करें तो सात सांसद समाजवादी पार्टी में इस समय पटेल समाज के हैं। विधानसभा चुनाव में तेरह विधायक कुर्मी समाज के समाजवादी पार्टी में जीते थे। मतलब सांसद विधायक मिलाकर के संख्या होती है बीस। वहीं ठाकुर समाज की बात करें तो महज दो सांसद हैं समाजवादी पार्टी में। विधायकों की बात करें तो चार विधायक जीते थे, चार में भी दो, राकेश प्रताप सिंह, अभय सिंह राज्यसभा चुनाव में धोखा देकर के निकल लिए। मतलब विधायक सांसद मिलाकर के संख्या होती है ठाकुरों की चार, पटेल समाज की होती है बीस, मतलब पांच गुना। पांच गुना वाले समाज के साथ इस तरीके का सौतेला व्यवहार करेंगे, फिर रोते घूमेंगे। पिछड़े समाज के लोग ही PDA का साथ नहीं देते, पिछड़े समाज के लोग तो भाजपाई हो गए, फलाने समाज के लोग वहां गुलाम हो गए, मुखौटे हो गए। हकीकत यह है, विधानसभा चुनाव में फरसा पकड़ करके, लोकसभा चुनाव में संविधान पकड़ करके दोनों का अंतर देख लिया, रिजल्ट भी मिल गया। इसके बाद भी इतने कंफ्यूजन में रहोगे तो ये काट की हांडी बार बार नहीं चढ़ेगी। देखते रहिए National_Janmat, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र।